नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, आर ओ आर ओ 2021 के एग्ज़ाम से अभी निकले नहीं थे कि high court के आर ओ के एग्ज़ाम को लेकर के बम्पर नकल की वीडियो आप सभी लोग सामने मैं अभी दिखाने जाऊंगा थोड़ी देर बाद। वो वीडियो डायरेक्ट सेंटर के रूम से आप सभी लोग को सामने ऑनलाइन एग्ज़ाम पेपर उसकी मैं वीडियो दिखा रहा हूँ, कैसे क्या हो रहा है सारी चीज़ें। भैया ऐसा है कि बंद करो ये सब वीडियो वीडियो देना, पढ़ाई लिखाई करना, समझ रहे हो कि कोई एग्ज़ाम होना ही नहीं है। जिस एग्ज़ाम में आयोग गलती करेगा वहाँ आयोग लटका के रखेगा, जहाँ कुछ गलती नहीं होगी साले तुम छात्र लोग गलत कर दोगे, कितना नकल करोगे यार। भाई जो एग्ज़ाम हो रहा है शांति से हो जाने दो, कोई एग्ज़ाम शांति से नहीं हो रहा है तो वहाँ कोई भी विभाग है, आयोग है, वो गलती कर रहा है। जहाँ आयोग आयोग के द्वारा गलती नहीं हो रही वहाँ छात्र लोग घुसे पड़े हैं। भाई हो क्या रहा है, दोनों लोग तराजू जो है एकदम बराबर लेके चल रहे हैं। किसी को तो भाई ताली कैसे बजती है, दोनों हाथ से बजती है ना ताली। हाँ, एक एक हाथ अगर शांत रहे, एक से तो कुछ निकल जाने दिए होते। भाई आप लोग क्या चल रहा है क्या नहीं हो रहा है समझ में आ रहा हो, क्या कर रहा है शासन प्रशासन वहाँ पे, कैसे ये वीडियो बना रहे हैं एग्जाम के सेंटर में लाइव। आप सभी लोग स्वयं देखें, स्वयं अपने कमेंट को कमेंट बॉक्स में करके बताएं चल क्या रहा है। और दूसरी सबसे बड़ी अपडेट है कि यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से 2016 लोअर का जो रिजल्ट है उसके विषय में एक नोटिफिकेशन, उसका रिजल्ट जो कि आया हुआ उसका आप सभी लोगों को मैं नोटिफिकेशन दिखा दूंगा। लेकिन सबसे पहले आप सभी लोग देखें ये वीडियो क्या कह रहा है।
पेपर अभी चल रहा है और हम लोग सेंटर से यहाँ से एक मिनट एक मिनट हाई कोर्ट इलाहाबाद का आरओ का एग्जाम है जो कि सेकंड शिफ्ट का एग्जाम था आज, और सेकंड शिफ्ट का एग्जाम अभी भी चल रहा है और यहाँ पेपर पूरी तरह से चीटिंग हो चुकी है, ठीक है। और ये रोल नंबर आप चेक सकते हैं सेंटर का। एक मिनट एक मिनट, सेंटर का नाम क्या है? सेंटर का नाम है ये आर्या गर्ग ऑफ इंस्टीट्यूट। और सारे बच्चे पेपर से उठ चुके हैं, पैंतालीस पचास मिनट हो चुका है, पेपर बच्चे ऊपर से उठ चुके हैं, कोई भी पेपर नहीं दे रहा है, प्रॉपर रिकॉर्डिंग हो रही है या पेपर आउट हो चुका है। प्रशासन ने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया इस तरीके का, किसी भी तरीके का प्रशासन ने कोई एक्शन नहीं लिया है। एफ आई आर के नाम पे प्रशासन एक घंटे से हम लोगों को बेवकूफ बना रहा है। और ये देखिए पूरी तरह अभी भी टाइमर चल रहा है और बच्चे पेपर से उठ चुके हैं क्योंकि कंप्लीट नहीं हुआ है। और एक बच्चे को नकल कराने के लिए, मल्टीपल जगह कराने के लिए यहाँ का स्टाफ खुद चीटिंग करा रहा है, प्रॉपर तरीके से चीटिंग करा रहा है यहाँ पे।
भाई मोबाइल किसके पास है?
सबके पास है भाई।
नहीं तो एक हाई कोर्ट के कुछ स्टाफ हैं,
ट्वीट हो रहा है, ट्वीट हो रहा है। इस तरीके से पूरी तरीके से चीटिंग हो रही है और यह वीडियो इसी चीज का बनाया जा रहा है, ठीक है। बच्चों के बगल में प्रॉपर बैठ के चीटिंग कराई गई है सॉल्व करके, और जिस बंदे को बोला गया है वो बंदा भाग चुका है वहां से, प्रॉपर तरीके से भाग चुका है यहाँ से। सीसीटीवी कैमरे का प्रूफ ये नहीं देना चाह रहे हैं, बार बार मना कर रहे हैं, कह रहे हैं हम देख लेंगे, नहीं कह रहे हम देख लेंगे, बोल रहे हैं हम देख लेंगे, और कोई चीज देखा नहीं गया है।
कैमरा हम लोग को दिखाया जाए।
और ये सेंटर के डायरेक्टर सर हैं, डायरेक्टली डिनाई कर रहे थे कि कोई वीडियो ना बनाया जाए, पर प्रॉपर वीडियो बनना जरूरी था। ये वीडियो होने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि सर मना कर रहे थे, पर इन्होंने कोई अभी तक एक्शन नहीं लिया, एक घंटे से हो चुका है, ठीक है। और प्रॉपर तरीके से लोग डर रहे हैं, हमें शांत कराया जा रहा है, कोशिश की जा रही है। प्रशासन बाहर खड़ा है, बच्चे बाहर आ चुके हैं, कोई पेपर नहीं हुआ, अभी टाइपिंग की परीक्षा बाकी है और पूरी तरीके से एक सिस्टम पूरी तरीके से तहस नहस है, ये पूरी तरीके से सिस्टम नहीं है।
भाई साहब अच्छे अच्छे छात्रों को तो कोई पढ़ने ही नहीं देगा, लग रहा है अच्छे छात्रों का सिलेक्शन ही नहीं होगा क्या? जब अच्छे छात्र सिलेक्शन के मूड में आते हैं वहाँ पे थर्ड क्वालिटी का पेपर दे करके उनका सिलेक्शन रोक देते हैं। जहाँ अच्छे छात्र सिलेक्शन नहीं होने पाता है वहाँ पे मतलब जो चीज़ें अच्छे तरीके से चल रही हैं वहाँ पे भैया इस प्रकार के बच्चे लोग जो हैं इसे धांधली ये करवा देते हैं। मतलब क्या होना है समझ में नहीं आ रहा। किसी दिन तो आप लोग का तो भगवान ही मालिक है, आपका सभी का भगवान मालिक है। क्या होना है क्या नहीं होना है कुछ समझ में ना आ रहा। पेपर भैया पा गए, थोड़ी सी लिंक लगा दिए नकल करने में। मैं यार अच्छे छात्रों की भविष्य की बड़ी चिंता हो रही हमको होगा क्या। चलिए देखिए स्क्रीन पे आप सभी लोग लोअर पीसीएस का जो आया हुआ है, मैं आप सभी लोगों को दिखा देना चाह रहा हूँ कि उसके विषय में क्या है अपडेट, ठीक है। तो जी हाँ दोस्तों, ये जो अपडेट स्क्रीन पे आप देख रहे हैं इसके विषय में मुझे सुबह से ही जानकारी थी। जैसे आयोग की कोई अपडेट आने वाली होती है कुछ हफ्ते पहले या एक दिन पहले ही, 24 घंटे पहले जैसे पता चलता है ना, ऐसे इसकी भी अपडेट हमको पहले से ही पता था कि आज यूपी ट्रिपल एस सी में कुछ आने वाला है, ठीक है। तो यूपी ट्रिपल एस सी के मेरे से जुड़े छात्र बहुत कम है, वरना उनके लिए भी मैं ऐसी ऐसी न्यूज़ दे दूं कि उनको कहीं मिलेगी ही नहीं। हालांकि मुझे मिलता है, मैं देता नहीं। 2016 का ये वैकेंसी है, थोड़ा रिलेटेड था हमसे, तो हमने कहा आप सब लोगों को ये अपडेट देना ज़रूरी है। और इस एग्ज़ाम को मैंने देखा है नज़दीक से लोगों को देते हुए, क्या स्थिति कैसे, इस हिसाब से ये अपडेट मैं आप सब लोगों को देना चाह रहा हूँ। तो देखिए 10 दिसंबर को ये नोटिफिकेशन आज ही आयोग की तरफ से आया है। मैं बता दूं कि ये है तेरह दस को प्रकाशित किया गया था। अभ्यर्थियों का 2226 अभ्यर्थियों का परिणाम आयोग द्वारा तेरह दस दो हज़ार बीस को प्रकाशित किया गया था। उक्त अभ्यर्थियों का साक्षात्कार दिनांक एक बारह दो हज़ार बीस से दिनांक चौबीस बारह दो हज़ार बीस तक आयोजित किया गया था, ठीक है। अब हम बात करते हैं, देखिए कट ऑफ अंक आयोग द्वारा दिनांक दस बारह दो हज़ार इक्कीस को अनु, अनुमोदित किया गया, जो अभ्यर्थी के सूचनार्थ प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। अब हम बता दें कि इसमें कुछ सूच्य है, निर्देश हैं, जो कि कुछ विभाग दिए गए हैं। यहाँ पे ये विभाग दिए गए हैं, इसके संबंध में मैं आप लोगों को बता देना चाह रहा हूँ। सूच्य है कि नियंत्रक विधिक माप विज्ञान उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियंत्रणाधीन निरीक्षक विधिक मापक विज्ञान पद हेतु विज्ञापित पदों का परिणाम विज्ञापन के प्रस्तर बारह के अनुसार केवल लिखित परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर तैयार किया गया। सूच्य है कि विज्ञापन में उल्लिखित अन्य विभागों के पदों से संबंधित परिणाम यथावत प्रकाशित किया जाता है। यह चयन परिणाम माध्यमिक उच्च न्यायालय इलाहाबाद में योजित रीट याचिका, जो फला रीट डाली गई थी, उसी को लेकर एवं याची अंकुर दीक्षित द्वारा रीट याचिका तथा भविष्य में आयोजित होने वाली रीट याचिकाओं में पारित होने वाले निर्णय के अधीन होगा। तो देखिए ये रिजल्ट को लेकर के अपडेट है आप सभी लोगों का, और जिसने भी छात्रों का तो फिलहाल इसमें जितने भी छात्रों का सिलेक्शन हुआ होगा उनको बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आयोग की तरफ से, यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से। ये जो कि लोअर पीसीएस 2016 का रिजल्ट है वो रीट पड़ी थी, इसमें कुछ मैटर को लेकर के वो सारी चीज़ें क्लियर होने के बाद रिजल्ट का यहाँ पे आप सब लोगों को दिया गया है नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो जी हाँ दोस्तों, देखिए बाकी पहली वीडियो के हिसाब से जो चीज़ें हैं जानकारी अभी तो ये फ़िलहाल चलती ही रहेंगी, ऐसे करके कुछ ना कुछ अपडेट आती रहेंगी। आप सभी लोग बने रहें। चैनल को अगर अच्छा लगता हो वीडियो चैनल पे तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, शेयर कर दें अपने दोस्त यार से। चैनल को सब्सक्राइब अगर करने का मन हो तो करें, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप सभी लोग से मिस ना होने पाए। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।